SANSKRUTI KUMBH के प्रणेता राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के माननीय सरकार्यवाह आदरणीय BHAIYYAJI JOSHI, महाराष्ट्र के लोकप्रिय मुख्यमंत्री माननीय DEVENDRA FADNAVIS जी, इस कार्यक्रम के आयोजक माननीय DR.SUBHASH CHANDRA जी, सम्माननीय SUBHASH GHAI जी, संस्कृति मिमिसे के श्री वासुदेव कामत जी, संस्कार भारती से उपस्थित सम्माननीय अमृत चंद जी, भारतीय जनता पार्टी दिल्ली के अध्यक्ष और माननीय सांसद श्री मनोज तिवारी जी, संगीत नाटक अकादमी के चेयरमैन श्री शेखर सेन जी और आज इस माया नगरी से जुड़े हुए विभिन्न क्षेत्रों से सभी सम्मानित महानुभाव, आप सबकी उपस्थिति और कुंभ के प्रति आप सबकी भावनाओं को देख करके मुझे अंतःकरण से प्रसन्नता की अनुभूति हो रही है और मैं आप सबका अभिनंदन करता हूं। कार्यक्रम में मैं शामिल हूं, इसकी सहमति कल सायंकाल ही मेरी बन पाई थी और मैं सही बताऊं तो मैं MUMBAI आने से थोड़ा परहेज भी करता था। वैसे ही परहेज करता था जैसे मैं बचपन में जब विद्यार्थी था तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से तो जुड़ा था, लेकिन संतों के साथ और उनके बारे में मेरा दृष्टिकोण कुछ भिन्न था। भिन्न ये था कि मेरा ये मानना था कि ये लोग कार्य नहीं करते हैं, केवल खाते हैं और समाज के लिए कुछ करते नहीं।
जब उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में मैं अपने पूज्य गुरुदेव के संपर्क में आया, उस समय राम जन्मभूमि का आंदोलन चरम पर था। तो हरिद्वार में मेरी पहली मुलाकात उनसे हुई थी। विश्व हिंदू परिषद का धर्म संसद का कार्यक्रम था और उस कार्यक्रम में मैं उनके संपर्क में आया तो उन्होंने मुझसे पूछा, तुम क्या करते हो? तो मैंने कहा, मैं यहाँ एक कॉलेज में पढ़ रहा हूँ। तो उन्होंने कहा, और क्या करते हो? मैंने कहा, मैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का एक स्वयंसेवक हूँ और वहाँ पर कार्य करता हूँ। उस समय स्वदेशी जागरण का एक बहुत बड़ा अभियान पूरे देश के अंदर चल रहा था, तो मैंने कहा उससे जुड़ करके हम इस अभियान के साथ जुड़े हैं। तो उन्होंने कहा, आगे क्या करना चाहते हो? तो हमने कहा, चाहते ये हैं कि वे समाज के बीच में जाकर के, जैसे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ राष्ट्र निर्माण के अभियान के साथ जुड़ा है, वैसे इस अभियान के साथ हम जुड़ करके कार्य करना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा कि यहाँ मेरे पास क्यों आए? तो मैंने कहा, राम जन्मभूमि अभियान के साथ राम जन्मभूमि मुक्ति के समिति के अध्यक्ष थे, तो मैंने कहा मैं इसलिए जानने के लिए आया हूं कि आखिर ये आंदोलन या अभियान कहां तक पहुंचेगा और कहां तक सफलता मिलेगी। उन्होंने कहा, जब मनुष्य ठान लेता है कि उसे विजयी होना है तो अवश्य विजयी होता है, और इसलिए परिणाम की चिंता मत करो, यह अभियान सफल होगा। तुम मुझसे क्या चाहते हो? मैंने कहा, नहीं, मेरी योग में थोड़ी रुचि है तो मैं चाहता हूं कुछ योग के बारे में जानना चाहता हूं। और उन्होंने कहा, ठीक है, गोरखपुर आ जाना। तो मैं जब गोरखपुर गया तो उन्होंने तब तक मेरी पूरी कुंडलनी देख ली थी, जान ली थी। तो उन्होंने मेरे सामने प्रस्ताव रखा कि भाई देखो, मैंने कोई शिष्य नहीं बनाया है, तुम मेरा शिष्य बन जाओ। तो मैंने कहा, मैं जिस चीज़ से भाग रहा था उसी को और मुझे खींच रहे, मैं वहाँ से भाग के गोरखपुर अपने घर वापस चला गया, अपने कॉलेज में फिर पढ़ने के लिए चला गया। एक वर्ष के बाद फिर मुझे अचानक मेरे मन में भाव आए कि मुझे एक बार मिलना चाहिए जा करके। मैं जा नहीं पाया। इसी दौरान अयोध्या में ढांचा टूट चुका था। तो उन्नीस सौ तिरानवे में एक कार्यक्रम में, विश्व हिंदू परिषद के किसी कार्यक्रम में मुरादाबाद में वे गए थे, उसी दौरान उनको कुछ हार्ट की ट्रबल हुई तो उन्हें तत्काल दिल्ली एम्स में शिफ्ट किया गया। मीडिया में आया तो मुझसे रहा नहीं गया, तो मैं उनको दिल्ली एम्स में देखने के लिए गया। एम्स में जब मैं देखने के लिए गया तो उन्होंने मुझे देखा और कहा कि भाई देखो मेरी हालत देख रहे हो? मैंने कहा हाँ। कहा कि तुमने कुछ निर्णय लिया? तो मैंने कहा अच्छा आप ठीक हो जाइए, गोरखपुर आप पहुंच जाएंगे तो मैं गोरखपुर आता हूं। मैं वापस जब ये ठीक होकर के गोरखपुर गए तो मैं गोरखपुर पहुंचा। उन्होंने कहा मैं जानता हूं कि तुम्हारे मन में क्या बात है, तो ये मानते हो कि साधु संत कुछ करते नहीं हैं, समाज के लिए इनका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, इनकी साधना केवल व्यक्तिगत है। ऐसा नहीं है। तुम्हें मैं एक सप्ताह का समय दे रहा हूं, तुम प्रातः योग संस्थान में जाया करो और दिन में तुम्हारे साथ एक सहायक मैं दे रहा हूं, तुम देखो हम लोग क्या-क्या कार्य यहां पे कर रहे हैं, शिक्षा के लिए, चिकित्सा के लिए, सेवा के क्षेत्र में, समाज को जोड़ने के लिए क्या हम सबका योगदान है, इसको एक बार थोड़ा देख के फिर मुझसे बात करना। वास्तव में मुझे लगा कि हम अपनी इस भौतिक चक्षु से जितना देखते हैं ये मानते हैं कि संसार उतना ही है, यानी जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि हम मान लेते हैं, लेकिन उससे भी बढ़कर के बहुत कुछ है। और जब मुझे लगा कि वास्तव में संन्यास की सार्थकता समाज के बीच में, समाज के लिए अपने आप को खपा देने में है और यह कार्य किया जा सकता है, तो फिर मैंने सहर्ष संन्यास लेना वहां स्वीकार किया। और फिर मुझे लगा कि नहीं, अब इस मार्ग पर आगे चल करके समाज जीवन के साथ जुड़ करके कैसे हम समाज जीवन के लिए, संस्कृति जीवन के लिए और आध्यात्मिक जीवन के लिए, उसके उन्नयन के लिए कार्य कर सकते हैं, उस पर हम लोगों ने आगे अपना कार्य प्रारंभ किया। और मुझे लगता है कि MUMBAI में आकर के आज मुझे उस बात की एक बार पुनः अनुभूति हुई कि ये माया नगरी ही नहीं बल्कि राष्ट्र निर्माण में बहुत बड़ा योगदान MUMBAI और यहाँ के विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े हुए जो महानुभाव हैं, जो रंगकर्मी हैं, उनके जो भाव हैं, उनके अंदर अपनी संस्कृति, अपनी परंपरा और अपनी आध्यात्मिकता के लिए जो भाव है, वास्तव में उसको और प्रमोट किए जाने की आवश्यकता है।
कुंभ के बारे में जो भाव आप लोगों ने व्यक्त किए हैं और जो चीजें देखने को मिली, मुझे याद है 2015 में नासिक कुंभ में मैं आया था। हम लोगों का एक आश्रम है त्र्यंबकेश्वर में, और उस समय देवेंद्र जी के साथ, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अमित शाह जी के साथ हम लोगों ने वहां एक कार्यक्रम भी आयोजित किया था। उस आयोजन के अवसर पर मैं इस बात को देखता था कि कुंभ के बारे में कितनी नकारात्मकता देश और दुनिया के अंदर फैलाई जाती है। जब मैं नासिक में कुंभ के अवसर पर था तो मैंने वहां एक ग्रुप को देखा जिस, जो इसने, जिसने नकारात्मकता का ठेका सा ले लिया था और कई दिनों तक उनकी चल रही थी। चूंकि मुझे उस दौरान कई दिनों तक वहां रुकने का अवसर प्राप्त हुआ था, तो मैं देख रहा था उनकी नकारात्मकता को कि कुंभ महिला विरोधी है, कुंभ दलित विरोधी है, कुंभ पर्यावरण विरोधी है, कुंभ फलाना है, कुंभ ये है। तो मैं नासिक में पंचवटी में कालाराम मंदिर के पास रुक करके मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा यहां जितने लोग आ रहे हैं क्या इसमें किसी की जाति आप बता पाएंगे? यहां पर जितने लोग स्नान कर रहे हैं इसमें किसी की आप जाति बता पाएंगे? किसी को जाति के आधार पर, किसी को मत, मजहब या संप्रदाय के आधार पर, किसी को लिंग के आधार पर, किसी को देसी विदेशी के आधार पर कोई भेदभाव हो रहा है? उनके पास कोई जवाब नहीं था। इसके उपरांत उज्जैन में जाने का मुझे अवसर मिला। उज्जैन में भी हम लोगों का स्वयं का जो आश्रम था वह क्षिप्रा के एकदम तट पर है। वहां के बारे में मैं ये बात देख रहा था कि हमारे परंपरा, हमारे पर्व, हमारे त्योहार, हमारी संस्कृति के बारे में कितनी नकारात्मकता फैलाने का प्रयास होता है। लेकिन मैं धन्यवाद दूंगा यहां पर उपस्थित सुभाष द्वय को, सुभाष चंद्रा जी को भी और SUBHASH GHAI जी को भी, जिन्होंने, आपने देखी होगी एक डॉक्यूमेंट्री उन्होंने 5 मिनट की ही दिखाई, लेकिन कुंभ के बारे में कितनी सकारात्मकता प्रस्तुत करने का प्रयास हुआ। कुंभ का आयोजन सचमुच एक धार्मिक आयोजन नहीं है। धर्म को हम लोग किसी संकीर्ण दायरे में कैद करके रख भी नहीं सकते।
धर्म तो हमारे कर्तव्यों का, हमारे जीवन के नैतिक मूल्यों का, हमारे जीवन के सदाचार का एक समन्वय है। हमारा मत, हमारी उपासना विधि, हमारा मजहब, हमारा संप्रदाय हमें यह स्वतंत्रता देता है कि हम किस उपासना विधि को अपनाएं जो हमें आध्यात्मिक उन्नयन के मार्ग पर अग्रसर कर सके। भारत के अंदर, सनातन हिंदू धर्म के अंदर किसी के लिए कोई बाध्यकारी नहीं कि आप कौन सी उपासना विधि अपनाते हैं। मैं मानता हूं भारत के अंदर आप कश्मीर से कन्याकुमारी तक चले जाइए, अरुणाचल प्रदेश से लेकर के कच्छ तक आप चले जाइए, कोई किसी भी परंपरा का व्यक्ति हो, वह हर एक परंपरा को सम्मान करता है। न शैव का, न शाक्त का, न वैष्णव का, न तांत्रिक परंपरा का, न कि हर एक को मानता है, हर एक उसमें जाता है। इस्कॉन का मंदिर है, इस्कॉन के सन्यासी केवल श्री कृष्ण को अपना उपास की उपासना में लीन होते हैं, लेकिन किसी भी मंदिर में जाने में उन्हें परहेज नहीं। मैं शैव परंपरा की एक विशिष्ट शाखा नाथ संप्रदाय का अनुयायी हूं, लेकिन आप आश्चर्य करेंगे कि राम जन्मभूमि आंदोलन में राम जन्मभूमि मुक्ति यज्ञ समिति के अध्यक्ष मेरे पूज्य गुरुदेव थे। यानी एक वैष्णव परंपरा के एक विशिष्ट स्थल के लिए जो अभियान और जो आंदोलन चलना है, उस आंदोलन का नेतृत्व हमारे विचार परिवार ने किसको दिया? एक वरिष्ठ शैव परंपरा की पीठ के पीठाधीश्वर को दिया। अगर भेद होता तो भेद वहीं से शुरू होता जब उन्नीस सौ तिरासी में राम जन्मभूमि आंदोलन चला था कि महंत अवैद्यनाथ जी को राम जन्मभूमि मुक्ति की समिति का अध्यक्ष क्यों बना दिया गया। लेकिन यह प्रस्ताव केवल हमारे विचार परिवार राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ या विश्व हिंदू परिषद से नहीं आया। यह प्रस्ताव अयोध्या के संतों ने किया कि नेतृत्व वो करेंगे तो हम सब मिलकर के इस अभियान को आगे बढ़ाने में योगदान देंगे। यह है भारत की परंपरा, कोई भेद नहीं। ये जो विभेद है, ये विभेद उन्होंने किया जिन्होंने व्यक्ति को ही नहीं बल्कि धरती को भी बांटने की कुत्सित चेष्टा की है। भारत की परंपरा, भारत की संस्कृति वसुधैव कुटुंबकम की जिस बात को उद्घोष करती है, ये कुंभ का आयोजन तो उसी का प्रतीक है। कुंभ तो क्लब है, सबको एक साथ जोड़ना, सबको एक साथ उसमें एकत्र कर लेना। और इसीलिए हम लोगों ने इसका थीम जो दिया है वह सर्वसिद्धि प्रद कुंभ के भाव के साथ ही किया है कि सभी प्रकार की सिद्धियों को प्रदान करने वाला है कुंभ। कुंभ के वास्तविक भाव को हम समझ सकें और इस बात को लेकर के जब यह अभियान आगे बढ़ाने की बात हुई, पहली बार इतनी भव्यता के साथ तैयारी हो रही है।
आप प्रयागराज में आएंगे, देखेंगे पहली बार कुंभ में आने वाले श्रद्धालु जनों के लिए संगम तट पर पवित्र गंगा और यमुना जी के संगम पर स्नान करने का, डुबकी लगाने का अवसर तो उन्हें प्राप्त होगा ही, लेकिन अदृश्य सरस्वती के दर्शन करने का भी हम उन्हें अवसर प्रदान करेंगे, क्योंकि सैकड़ों वर्षों के बाद हम प्रयाग के उस पवित्र भूमि पर, प्रयाग के किले के अंदर कैद सरस्वती के उस कूप को भी दर्शन के लिए खोलने जा रहे हैं। और इसके लिए हम लोगों ने भारत सरकार से, रक्षा मंत्रालय से, ये एसआई से, सबसे अपनी सहमति लेकर के इस कार्य को तेजी के साथ आगे बढ़ा रहे हैं। विष्णु के जो द्वादश स्वरूप हैं, द्वादश माधव, इनके दर्शन के अवसर भी वहां पर आपको प्राप्त होंगे। भारद्वाज आश्रम में जाने का अवसर प्राप्त होगा। आप जानते हैं भगवान राम जब वनगमन के लिए जाते हैं तो वहां पर प्रयागराज की धरती पर संगम के तट की बहुत अच्छी व्याख्या वाल्मीकि रामायण में भी और रामचरितमानस में भी आपको देखने सुनने को प्राप्त होती है। भारद्वाज आश्रम में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम जाते हैं। भारद्वाज आश्रम आज भी वहां मौजूद है। हजारों वर्षों की परंपरा के आप साक्षी बनने जा रहे हैं। हजारों वर्षों की परंपरा वहां आपको साक्षात दर्शन करने का अवसर प्रदान करेगी। भगवान राम जब वन गमन के लिए जाते हैं तो सबसे पहला मित्र कोई उनका बना था, निषाद राज गुह्य बने थे। वहीं से कुछ ही दूरी पर श्रृंगवेरपुर में भी एक भव्य कार्यक्रम हम इस अवसर पर करने जा रहे हैं। ऐसे बहुत सारे स्थल देखने को मिलेंगे। प्रयागराज जाएंगे तो प्रयागराज से 35 किलोमीटर की दूरी पर चित्रकूट में भी दर्शन करने का अवसर प्राप्त होगा। चित्रकूट के बारे में उसका बड़ा महात्म्य है, बहुत पवित्र धाम है। भगवान राम ने अपने वन के समय के सर्वाधिक समय उन्होंने व्यतीत किया था चित्रकूट में। और चित्रकूट के बारे में कहा जाता है कि जब तुलसीदास जी वहां पर भगवान राम की आराधना में थे, वे राम की कथा कहते थे, कीर्तन करते थे, लेकिन उनको हमेशा इस बात को का भाव उनके अंदर रहता था कि मैं राम की इतनी आराधना करता हूं, कभी राम ने मुझे दर्शन नहीं दिए।
तो एक बार उनको ये भाव उनके मन में आ रहा था, उन्होंने पूछा एक बात को कि आखिर राम मुझे दर्शन क्यों नहीं देते हैं? तो कहते हैं एक तोता आता है और वह अपने भाषा में जब तुलसीदास नित्य प्रति अपनी उपासना के बाद जब भक्तों को दर्शन देने के लिए बाहर आते हैं तो चंदन लगाने के लिए जैसे आते तो सबसे पहले चंदन लगाने के लिए कोई आता था तो भगवान राम अपने भाई के साथ आते थे। तो जैसे ही उस दिन वे अपनी साधना से बैठे, कोसते हुए इस बात को लेकर के इतने वर्ष हो गए, राम की साधना करते करते कभी राम ने मुझे दर्शन नहीं दिया। जैसे वे तिलक लगाने के लिए बैठते खड़े होते हैं, बैठते तिलक लगाने के लिए तैयार होते हैं, तब तक वो तोता बोल उठता है कि आप जिसको तिलक लगा रहे हैं यही तो राम है। ऐसे अनेक अवसर आते हैं। हमारे उत्तर भारत में रामचरितमानस वाल्मीकि रामायण के बाद सबसे लोकप्रिय, घर घर में जिसका गायन होता है, रामलीलाओं का आयोजन होता है। आप देखेंगे अक्टूबर से लेकर के दिसंबर तक कोई गांव ऐसा नहीं जहां रामलीला का आयोजन न होता हो। तुलसीदास जी की उस भक्ति पर आधारित, रामचरितमानस पर आधारित रामलीलाओं का आयोजन का मंचन गांव-गांव में कलाकार खड़े होते हैं, अपनी ओर से आयोजन करते हैं, शासन प्रशासन का कोई योगदान नहीं होता, अपने स्तर पर जुड़ करके हर प्रकार से उनका आयोजन उनके द्वारा किया जाता है। कितना पूरा गांव, आप किसी गांव में रामलीला को रात के समय चले जाए, रात्रि 10 बजे आप पहुंच जाइए, किसी भी गांव में 5000 10,000 की भीड़ आपको आसानी से मिल सकती है। और केवल राम की भक्ति में लीन रामलीला का मंचन का आयोजन जो वहां पर होता है, तुलसीदास जी ने आज से सैकड़ों वर्ष पहले जिस परंपरा को आगे बढ़ाया था, कितना महत्वपूर्ण आयोजन था। आज भी वो कैसे जोड़ने का कार्य कर रहा है। और मेरा यह मानना है, धर्म जिसे हमने पूजा पद्धति तक सीमित कर दिया या जिसको हमने संकीर्णता के नाते केवल उपासना विधि तक सीमित करके रखा है, वास्तव में उपासना विधि तक सीमित नहीं है। ये तो राष्ट्रीय एकात्मता का आधार है। जब भी भारत पर कहीं भी हमले हुए, किसी प्रकार की कोई क्षति किसी आधार पर पहुंचाने का प्रयास हुआ, तो हमारे इन तीर्थ स्थलों ने, हमारे पवित्र धर्मस्थलों ने, हमारे पूज्य धर्माचार्यों ने अपनी साधना से, अपने पुरुषार्थ से, अपने परिश्रम से पुनः जोड़ने का एक नया मंत्र दिया। और मेरा मानना है कुंभ का आयोजन उसी एकता का उसी राष्ट्रीय एकात्मता का, राष्ट्रीय अखंडता का एक नया मंत्र हम सबको देता है। आप देखेंगे एक साथ इस बार विगत कुंभ में 12 करोड़ श्रद्धालु प्रयागराज की धरती पर आए थे। कोई प्रचार नहीं था, एक भी निमंत्रण नहीं था, सरकार का कोई निमंत्रण किसी को नहीं होता है, सरकार के स्तर पर कोई व्यवस्थाएं नहीं होती थी, एक सामान्य औपचारिकताएं पूर्ण होती थीं। इस बार तो अभी से हमारी सरकार ने वहां पर पूरी तैयारी प्रारंभ की है। भारत सरकार भरपूर योगदान दे रही है और हम लोगों ने कुंभ के दायरे को वहां बढ़ाया है। विगत वर्षों जब इससे पूर्व के कुंभों में कुंभ का जो दायरा होता था वह 5000 एकड़ के आसपास होता था। इस बार उसका दायरा बढ़ा करके लगभग 10,000 एकड़ के विस्तृत क्षेत्रफल में उसको फैलाने का प्रयास हो रहा है। उसकी तैयारी, उसके लिए उस प्रकार की व्यवस्थाएं, कुंभ में आने वाले श्रद्धालुओं की सुरक्षा, उनकी सुविधा, भारत के 6 लाख गांवों की उपस्थिति वहां किसी न किसी रूप में हो, हर मत, हर मजहब, हर संप्रदाय, हर पंथ के अनुयायी और धर्माचार्यों की उपस्थिति वहां पर हो। पूरे देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लगभग एक सौ बानवे मिशन भारत के अंदर हैं। इनके जितने भी एम्बेसडर हैं, इनके हाई कमिश्नर्स हैं, इनका दौरा हम लोग दिसंबर माह में कुंभ, प्रयागराज के कुंभ के उस क्षेत्र का कराने वाले हैं। और फिर एक निमंत्रण उन देशों में रहने वाले भारतीय समुदाय के जो नागरिक हैं उनके लिए ही नहीं बल्कि उस देश के लोग भी अगर भारतीय संस्कृति को जानने के इच्छुक होंगे, उन्हें भी एक आमंत्रण उनके माध्यम से हम लोग भेजने वाले हैं कि आप लोग भी आइए यहां पर, हम आप हम इसके स्वागत के लिए तत्पर हैं, उतावले हैं। एक भव्य आयोजन होने जा रहा है, एक दिव्य आयोजन होगा। और इस दृश्य इससे पूर्व आदरणीय भैया जी के मार्गदर्शन में 5 वैचारिक कुंभ का आयोजन भी हम लोगों ने उसकी तैयारी की है। कुंभ का संदेश क्या होगा देश और दुनिया के लिए? जिन लोगों को ईश्वर ने नकारात्मकताओं से भरा है उनकी बात छोड़िए, समाज में जो अच्छी सोच के लोग हैं वे लोग हमारे ब्रांड एम्बेसडर बनकर के कुंभ के संदेश को देश और दुनिया तक पहुंचाने का कार्य करेंगे। और इस बात को लेकर के कुंभ के उस वैचारिक संदेश को दुनिया के सामने प्रस्तुत करने के लिए पांच वैचारिक कुंभ इससे पूर्व हम लोग करने जा रहे हैं। ये वैचारिक कुंभ अलग-अलग तिथियों पर अलग-अलग स्थानों पर होने जा रहे हैं। एक अयोध्या में होगा, एक काशी में होगा, एक प्रयागराज में होगा, एक लखनऊ में होगा, एक मथुरा वृंदावन के पास, आगरा के पास प्रस्तावित किया गया है। और मैं धन्यवाद दूंगा माननीय सुभाष चंद्रा जी को और उनकी पूरी टीम को, अपने संस्कार भारती से जुड़े हुए सभी पदाधिकारियों को, जिन्होंने MUMBAI में इस SANSKRUTI KUMBH का आयोजन किया है। मैं नैमिषारण्य में संस्कार भारती के कार्यक्रम में गया था। नैमिषारण्य लखनऊ प्रदेश, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के नजदीक के पास ही सीतापुर जनपद में एक बहुत पवित्र तीर्थ स्थल है और भागवत की भूमि है। श्रीमद् भागवत महापुराण का पहला वाचन उस धरती पर होता है जिसमें हजारों ऋषियों के सामने इसका वाचन उस पवित्र धरती पर होता है। आज भी उसकी पवित्रता, उसकी पौराणिकता, उसकी ऐतिहासिकता हम सबके सामने है। और इसलिए कुंभ के बारे में जो दो यहाँ पर हम लोगों ने डॉक्यूमेंट्री देखी है, एक सुभाष जी के द्वारा प्रस्तुत की गई, एक प्रसून जी ने उत्तर प्रदेश पर्यटन विकास निगम के साथ मिलकर के उसको तैयार किया है, उसको उसी रूप में हम लोगों ने प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। कुंभ का मतलब एक धार्मिक जमावड़ा मात्र नहीं है, इसकी सामाजिकता है, इसकी सांस्कृतिकता है, इसकी धार्मिक महत्व है, इसके आध्यात्मिक महत्व है। किन ग्रह नक्षत्रों के मिलने पर, कौन सी ज्योतिषीय गणना के आधार पर ये आयोजन होते हैं, इनके मुहूर्त निकलते हैं, इन सबको उसके साथ, उसकी वैज्ञानिकता को उसके साथ जोड़ने का प्रयास हो रहा है। वे तिथियां, भारत का ज्योतिषीय, ज्योतिष की परंपरा, ज्योतिषीय गणना, एक पाखंड नहीं, एक ढकोसला नहीं, विशुद्ध एक वैज्ञानिक आधार पर भारत की ऋषि परंपरा की वह खोज है, जिन्होंने एक सामान्य चेतन मस्तिष्क से नहीं बल्कि अवचेतन स्थिति में उन स्थितियों को प्रस्तुत किया है, मानवता के कल्याण के लिए प्रस्तुत किया है, जिसकी प्रासंगिकता आज के समय में और भी ज्यादा महत्व रखती है। हमारे ज्योतिषीय गणना कभी गलत नहीं होती।
आप तय कर सकते, तय नहीं कर सकते कि सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण, ये नहीं बोल सकते कि इस डेट को ही ये ग्रहण लगेंगे, तय नहीं करेंगे, उसकी डेट तो बदलती रहती है, लेकिन ये तय है कि ग्रहण जब भी होंगे तो पूर्णिमा या फिर अमावस्या के दिन ही होंगे, इसके अलावा कोई और तिथि नहीं होगी। सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण इससे इतर नहीं हो सकता। आखिर इससे ज्यादा एक्यूरेट गणना और क्या हो सकती है, इससे ज्यादा अच्छी गणना और क्या हो सकती है। एकदम विशुद्ध वैज्ञानिक आधार उसका है और उस वैज्ञानिक आधार को समझने का प्रयास होना चाहिए। हम लोग भी इस बात को कभी-कभी मानते थे, तो मैंने पहले कहा कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लोगों की अपनी सोच होती है, अपना एक दायरा होता है, अपना एक कार्य पद्धति होती है, उतने ही दायरे तक सोचता है, उतने ही बारे में सोचता है। कुंभ में आयोजन होंगे, अनेक प्रकार के लोग होंगे, ये धरती है, देव होंगे तो दानव कहाँ जाएंगे, उनको भी यहीं रहना है। तो स्वाभाविक रूप से हमें देवों को देखना है, दानवों को नहीं देखना। देव अच्छा कार्य करेंगे, कल्याण का कार्य करेंगे, उन देवों के साथ खड़ा होना है, उनके साथ जुड़ करके इस अभियान को आगे बढ़ाना है। और मैं आभारी हूं आप सबका। यहां पर जी नेटवर्क से तो इसका लाइव टेलीकास्ट हो रहा होगा, विजुअल मीडिया से जुड़े हुए हमारे जितने अन्य मित्रगण हैं, शुभचिंतक हैं, उन सब का मैं आह्वान करूंगा। मैं सचमुच आमंत्रण देने के लिए आया हूं आप सबको कुंभ में। जनवरी मकर संक्रांति से 15 जनवरी से और 4 मार्च तक 48 दिनों का जो यह पर्व है, पूरी भव्यता के साथ, पूरी दिव्यता के साथ हम लोगों ने वहां पूरी तैयारी की है। कुंभ में आपको कहीं गंदगी नहीं दिखेगी, एक तिनका नहीं दिखेगा, कहीं बदबू नहीं दिखेगी, एक मक्खी नहीं दिखेगी। स्वच्छता, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी का स्वच्छ भारत मिशन के उस कार्यक्रम को भी कुंभ वहां पर साक्षात आत्मसात करते हुए दिखाई देगा। 12 करोड़ विगत कुंभ में आए थे श्रद्धालुजन, और इस बार हमारा मानना है कि जो तैयारी चल रही है ये संख्या बढ़ करके 15 से बढ़ करके और आगे जाएगी। लेकिन तब भी आप देखेंगे जो हमारी तैयारियां हैं, कैसे आयोजन हो सकते हैं, दुनिया के लिए शोध का विषय होगा, लेकिन इन कार्यक्रमों के साथ हमारा जीवन रसा बसा है। ये भारत का हर नागरिक इस प्रकार के आयोजन को करने की क्षमता रखता है, वह कर सकता है। अपने सीमित संसाधनों से पूरी भव्यता के साथ दुनिया के सामने अपने इस कार्यक्रम को हम प्रस्तुत करेंगे। यह आयोजन वहां होगा। कुंभ के बारे में एक मान्यता और है। मुझे जब साधना के दिनों में बचपन में हिमालय के विभिन्न क्षेत्रों में जाने का अवसर प्राप्त हुआ था, मैं इस बात का अनुभव करता था, कुंभ के समय में सभी ऋषि मुनि वहां से आकर के कुंभ के आयोजन में किसी न किसी रूप में भागीदार बनते थे। और आज भी ये मान्यता है। आप जाइए कभी एक सामान्य श्रद्धालु के रूप में, विचरण करिए वहां पर, देखिए वहां पर, भीड़ भाड़ से थोड़ा बच करके अन्य समय में अनेक कुछ देखने के लिए पहले आपको अपने आप को तैयार करना पड़ेगा और बहुत कुछ वहां देखने को मिलेगा, बहुत कुछ देखने को मिलेगा। मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूं क्योंकि मैं, मेरा विद्यार्थी जीवन एक विज्ञान के छात्र के रूप में व्यतीत हुआ था, लेकिन बाद में फिर मैंने अध्यात्म को अपने जीवन का ध्येय बनाते हुए और फिर संन्यास लेने के बाद सेवा के इस क्षेत्र में उतर करके अपना जीवन समर्पित किया है। और इसलिए मैं कहूंगा कि थोड़ा उसमें उतरने का प्रयास करना, अद्भुत आनंद की अनुभूति होगी। हमारे यहां कोई भेदभाव नहीं, ये 12 करोड़ 15 करोड़ जो श्रद्धालु जन आएंगे, किसी की कोई जाति, कोई मत, कोई मजहब यहां नहीं पूछेगा। वहां कोई देखेगा थोड़े कि आपने चोटी रखी है नहीं रखी है, आपने तिलक कौन धारण किया है, आप किस मत और मजहब के अनुयायी हैं, कोई नहीं पूछेगा। जो आएगा गंगा में डुबकी लगा करके गंगा का हो जाएगा। प्रयाग का, प्रयाग की धरती पर आकर के प्रयाग के संगम तट पर डुबकी लगा करके प्रयाग का हो जाएगा। बस यही संदेश कुंभ का है, यही भारतीय संस्कृति का संदेश है, एक समरसता का संदेश, वसुधैव कुटुंबकम का संदेश, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया का संदेश। और इस भाव को लेकर के, कुंभ को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं। वैचारिक कुंभ में मातृशक्ति से संबंधित सम्मेलन भी होने जा रहा है, कोई भेदभाव नहीं है। आखिर गंगा और यमुना दोनों तो मातृशक्ति की ही प्रतीक है। गंगा, यमुना, सरस्वती तीनों मातृशक्ति की प्रतीक हैं। इन तीनों के साथ ही आत्मसात करने की प्रेरणा हमें हमारी संस्कृति दे रही है।
तीनों का संगम, ये त्रिवेणी प्रयागराज की धरती पर एक अवसर प्राप्त होगा हम सबको। बहुत कुछ, बहुत कुछ देखने जानने का अवसर, एक अलग ही सिटी बसाई जा रही है आने वाले श्रद्धालुओं के लिए। अगर वह किसी आश्रम में रुकना चाहेगा, वहां रेन बसेरे में भी उसकी व्यवस्था होगी, आश्रम में भी व्यवस्था होगी, कुंभ में रहना चाहेगा कुंभ में उनकी व्यवस्था होगी। और उत्तर प्रदेश को इस, इस वर्ष यह भी अवसर प्राप्त हो रहा है जनवरी 21, 22, 23 जनवरी को कि 15वां प्रवासी भारतीय दिवस भी उत्तर प्रदेश में काशी में होगा और काशी में आने वाले सभी प्रवासी भारतीयों को कुंभ का दर्शन करने का भी अवसर प्राप्त होगा। इसके लिए हम लोगों ने भारत सरकार के साथ बातचीत करके पूरी तैयारियां हम युद्ध स्तर पर आगे बढ़ाने जा रहे हैं। प्रयागराज आएंगे, 2 घंटे की दूरी पर काशी है, दुनिया की सबसे प्राचीन नगरी, भारत की सांस्कृतिक राजधानी। अगर MUMBAI आर्थिक राजधानी है तो काशी सांस्कृतिक राजधानी भी है। काशी में बहुत कुछ देखने को मिलेगा, बहुत कुछ वहां देखने को मिलेगा, बहुत कुछ वहां का आनंद ही कुछ और अलग है। तो काशी की धरती में जाने का अवसर प्राप्त होगा। आप याद करिए, अभी कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व हम लोगों ने मनाया है। आपने कंस और वासुदेव के इस वार्तालाप को सुना होगा, जब देवकी के प्रत्येक पुत्र को कंस मार डालता था इस आकाशवाणी के भय से कि देवकी का आठवां पुत्र कंस की के वध का कारण बनेगा। लेकिन विधाता को कुछ और ही मंजूर था। ऐसी स्थितियां पैदा हुई, श्री कृष्ण का जन्म होता है और वासुदेव उन्हें उठा करके लेकर के चले जाते हैं। रात्रि में सभी बेड़ियां खुलती हैं, उन्हें लेकर के यमुना पार करके गोकुल में रख जाते हैं। गोकुल से जो कन्या पैदा होती है उसको लेकर के आते हैं। पहले तो कंस इस बात से अचंभित था कि जो आकाशवाणी हुई वो झूठी साबित हुई, आठवां पुत्र नहीं बल्कि पुत्री हुई है, क्योंकि पुत्र को तो पहले ही वासुदेव पहुंचा चुके थे गोकुल में, नंद बाबा के घर पहुंचा चुके थे। लेकिन आठवीं जो पुत्र के स्थान पर पुत्री रखी गई थी, जब कंस उसको मारने के लिए लपकता है, पटकने का प्रयास करता है, तो कहते हैं कि वह बालिका वहीं से देवीय स्वरूप में बिंदुवासिनी धाम में प्रकट होती है। और बिंदुवासिनी देवी का मंदिर भी काशी और प्रयागराज के बीच में आपको देखने को प्राप्त होगी। बहुत भव्य दर्शन, दर्शनीय स्थल है, देवी शक्तिपीठ है।
हाँ, सीतामढ़ी तो उसी, उसी के पास जहां सीता जी ने गर्भ प्रवेश किया था। बहुत सारे ऐसे, ऐसे स्थल हैं, बहुत सारे ऐसे स्थल देखने को मिलेंगे। और इसलिए मैं सभी जो भी यहाँ पर उपस्थित महानुभाव हैं, रंगकर्मी हैं, संस्कृतिकर्मी हैं, समाज जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में जिन्होंने समाज को नेतृत्व दिया है, मार्गदर्शन किया है, उन सब का आह्वान करूंगा कि आप सब पधारें इस अवसर पर। उत्तर प्रदेश की 22 करोड़ जनता आप सबका स्वागत करने के लिए उत्सुक है। आप सबका स्वागत करने में उन्हें आनंद की अनुभूति होगी। अतिथि देवो भव के उस अभियान के साथ अपने आप को जोड़ करके वह सचमुच आनंदित होगी, अपने आप को सौभाग्यशाली मानेगी। विजुअल मीडिया के माध्यम से और मीडिया के माध्यम से जो लोग इस आयोजन को देख रहे होंगे उन सबका भी मैं आह्वान करूंगा। सुभाष जी की जब मैं बात देखता हूं तो उनको मैं कई रूपों में देखता हूं। सुभाष जी एक सांसद भी हैं, Zee TV में इनका एक शो भी आता है, उस रूप में भी बच्चों को कैसे आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया जाए उसके बारे में भी, कहीं पर इनका व्यापारी कुंभ लगता है, कहीं पर कोई दूसरा कुंभ लगता है, SANSKRUTI KUMBH के रूप में यहाँ पर पहुंच गए। और मुझे कल शाम को ही मैंने निर्णय लिया कि मैं भी कार्यक्रम में जाऊंगा, नहीं तो इससे पहले था कि मुझे कुछ अन्य कार्यक्रमों में मेरी पहले से थी, तो आज सभी कल और कुछ कार्यक्रमों को कल मैंने शाम को संपन्न किया, कुछ कार्यक्रमों को यहाँ से जाने के बाद कल सायंकाल तक संपन्न करूँगा। लेकिन तय किया कि नहीं, इस कार्यक्रम में हम लोग अवश्य जाएंगे, क्योंकि आदरणीय भैया जी ने यहाँ कार्यक्रम दिया है, हमारे माननीय DEVENDRA FADNAVIS जी इस कार्यक्रम में आ रहे हैं। तो मैंने कहा इसी बहाने मैं आमंत्रण भी दे दूंगा सभी लोगों को। और मुझे बहुत अच्छा लगा जब मैंने यहाँ पर आप सबके यहाँ मंचन को देखा है। मनोज जी हमारे पुराने सहयोगी हैं और आज भी हमारे पार्टी के प्रदेश के अध्यक्ष दिल्ली में कार्य कर रहे हैं। हम दोनों एक दूसरे के खिलाफ चुनाव भी लड़े हैं, लेकिन तब भी एक साथ मिलके, चुनाव के दौरान भी एक साथ मिलके काम करते थे, एक साथ। आप देखते होंगे चुनाव में जब एक दूसरे के खिलाफ लोग चुनाव लड़ते हैं तो उसको दुश्मन जैसा व्यवहार करते हैं, लेकिन मेरा तब भी मनोज जी के साथ वैसे ही बहुत अच्छी दोस्ताना संबंध थे, बहुत अच्छे संबंध थे, तब भी बहुत अच्छे संबंध थे। जब हम चुनाव लड़ रहे थे तो काउंटिंग के दिन हम दोनों एक साथ बैठे हुए थे। चुनाव के दौरान भी हम एक साथ कहीं कहीं तो एक साथ निकल जाते थे, कहीं कोई दिक्कत नहीं थी।
लोकतंत्र के पर्व का आनंद किस रूप में लेना चाहिए, वास्तव में वह एक अवसर था और उस अवसर का लाभ हम लोगों ने देखा है। तो मनोज जी ने यहाँ पर, मैंने यहाँ पर विभिन्न हमारे जो रंगकर्मी थे, जो यहाँ पर संस्कृति कर्मी थे, सच में बहुत अंतःकरण से भारतीय संस्कृति के प्रति, भारतीय परंपरा के प्रति, भारतीय सनातन आस्था के इन प्रतीकों के प्रति जो भाव यहाँ व्यक्त किया, उनके द्वारा व्यक्त किया गया, वो अभिनंदनीय है, स्वागत योग्य है। मैं उन सब का आह्वान करूंगा कि वे सभी प्रयागराज कुंभ में पधारें। मुझे उन सब का स्वागत करने में आनंद की अनुभूति होगी। बहुत अच्छा लगा। मैं आप सबका हृदय से आभारी हूँ कि आप सब इस आयोजन में उपस्थित हुए हैं, आए हैं। अन्यथा बहुत कठिन होता है, जहाँ पर राजनीति से जुड़े हुए लोग पहुँचते हैं तो वहाँ पर तो कम ही लोग आ पाते हैं समय देने करके। समाज जीवन से जिन लोगों ने कुछ विशेषता हासिल की है, क्यों वहाँ पर लोग जाएंगे? क्योंकि हर एक के पास अपनी व्यस्तता है। आप भी जाते होंगे किसी राजनीतिज्ञ के पास तो बहुत सारे उनकी एक्टिंग देखने का अवसर मिलता होगा, कोई आपसे मिलने में परहेज करता होगा। वो अलग विषय है कि जब राजनीतिज्ञ का कोई कार्य कहीं पड़ता है, उसका कार्य किसमें पड़ता है, उस वोट मांगने में पड़ता है तो सबके घर पहुंच जाता है। लेकिन आप किसी राजनीतिक के घर आसानी से नहीं जा सकते, क्योंकि घर के बाहर लिखा होगा कुत्तों से सावधान रहिए। अच्छा, thank you. बहुत सारी चीजें होती हैं और इसलिए आमंत्रण आज के दिन पर जहां पर यह हो कि वे लोग कुछ मांगने आ रहे हैं, तो वहां पर तो हर व्यक्ति बोलता है क्या वोट दे दिया इसके बाद कुछ नहीं देंगे। लेकिन मैं आप सबका आमंत्रण कर रहा हूं, आप पधारें, प्रयागराज में पधारें। उत्तर प्रदेश सरकार इस दिश से स्वागत के लिए पूरी तरह उत्सुक है, तैयार है। इसका व्यापक प्रचार प्रसार हो, इसकी ब्रांडिंग करने के लिए जिस भी स्तर पर हो, और ख़ास तौर पर उत्तर प्रदेश सरकार एक आयोजक है। नासिक में होगा, त्र्यंबकेश्वर में होगा, माननीय देवेंद्र जी इसके आयोजक हो सकते हैं। लेकिन हमारा अपना कार्य है, अपनी परंपरा, अपनी संस्कृति को कैसे देश और दुनिया के अंदर हम पहुंचाएं। जैसे प्रधानमंत्री मोदी जी, कैसे उन्होंने योग को दुनिया के अंदर पहुंचा दिया। कुंभ हजारों वर्षों से चला आ रहा है, लेकिन यूनेस्को की इस अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर में इसको पहचान मिले, ये मोदी जी के आने के बाद क्यों, उससे पहले क्यों नहीं?
क्या सब कुछ इस देश में एक्सीडेंटली होता रहा है क्या? और कब तक ये एक्सीडेंट होते रहेंगे? मैं आप सबका आह्वान करूंगा, ये हम सब की ड्यूटी है अपनी संस्कृति के प्रति, अपनी परंपरा के प्रति, अपने पूर्वजों के प्रति। आने वाली पीढ़ी को हम क्या देना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं, क्या संदेश उनके सामने छोड़ना चाहते हैं, कौन से आदर्श और कौन से मूल्य उनके सामने रखना चाहते हैं। एक अवसर है हम सब के पास जब हम इस प्रकार के आयोजनों को अंतर्राष्ट्रीय मान्यता दिलाने में अपना योगदान दे सकें। और जब समाज के का एक बड़ा तबका खड़ा हो जाएगा सकारात्मकता के साथ, तो कहते हैं ना कि छोटी लकीर को मिटा करके धब्बा मत लगवाइए, उससे बड़ी लकीर खींच दीजिए। और मुझे लगता है उससे बड़ी लकीर इस सकारात्मकता से पैदा होगी। जो हमारी संस्कृति के बारे में नकारात्मकता फैलाते हैं उनके सामने इससे बड़ी लकीर खींचने की आवश्यकता है। और इस लकीर को आप सबसे सहयोग मांगने के लिए, इसमें सहभागी बनने के लिए, इस पूरे आयोजन में आप जिस भी रूप में आने के इच्छुक होंगे उस रूप में आपका स्वागत करने में मुझे आनंद की अनुभूति होगी। आप सबका हृदय से आभार, आप सबके प्रति मेरी शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।